नमस्कार दोस्तों, मैं बाबूराम पटेल आप सभी का आज एक बार फिर से अपने YouTube channel biology zone में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज जो हम टॉपिक लेकर के आए हैं, हमारा टॉपिक है plasmodium. plasmodium जो कि एक मलेरियल पैरासाइट है, मलेरिया परजीवी है, आज का हमारा यह टॉपिक है। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं यह जो plasmodium है, Plasmodium is causative agent of malaria. सबसे पहले बताया चार्ल्स लेवरॉन ने। चार्ल्स लेवरॉन ने क्या कहा दोस्त? इन्होंने कहा कि मलेरिया का जो रोग का कारक है वह plasmodium है, अर्थात मलेरिया जो रोग है वह plasmodium के कारण होता है, यह बताया चार्ल्स लेवरॉन ने। ठीक है, चलिए दूसरा पॉइंट क्या है, relationship between mosquito and malaria. यह बताया लांसीसी ने। लांसीसी ने क्या कहा कि जरूर मच्छर और मलेरिया के बीच में संबंध है। यह अनुमान केवल बता रहे थे दोस्त, लांसीसी केवल अनुमान बता रहे थे, जब पहले यह सिद्ध नहीं हुआ था तब की बात है। और थर्ड पॉइंट में क्या कह रहे हैं, ये कर life history in female Anopheles. किसने कहा? ग्रेसी ने। ग्रेसी ने कहा कि जरूर इसका जो लाइफ हिस्ट्री है, इसका जो जीवन का चक्र का इतिहास है, फीमेल कहाँ होता है? फीमेल मादा एनाफिलीज में होता है, कंप्लीट होता है। किसने कहा दोस्त? यह कहा ग्रेसी ने। ठीक है, अगला जो महत्वपूर्ण प्रश्न है, महत्वपूर्ण जो प्रश्न अभी तक बना भी है, वह है रोनाल्ड रॉस से संबंधित। रोनाल्ड रॉस को मत भूलिएगा मेरे दोस्त। देखिए इन्होंने क्या कहा, अभी तक यहां अनुमान बताया गया कि मच्छर और मलेरिया के बीच में संबंध है, लांसीसी ने कह दिया इसका रोग का कारण है, मलेरिया के रोग का कारण है plasmodium कह दिया चार्ल्स लेवरॉन ने। लेकिन अब रोनाल्ड रॉस ने कंफर्म किया, कंफर्म रिलेशनशिप बताया मच्छर और मलेरिया के बीच में, बताया कि बिल्कुल इनके बीच में संबंध है और मलेरिया जो होता है मच्छर के कारण ही होता है, बिल्कुल स्पष्ट तरीके से बताया। क्या खोजा इन्होंने? खोज भी किया, discovered oocyte of Plasmodium, Plasmodium की ऊसाइट की खोज किया कहां? In stomach of mosquito, in stomach of mosquito, mosquito के कहां? आमाशय में इन्होंने खोजा plasmodium की ऊसाइट को, जिसके कारण इनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया 1902 में, 1902 में इसे इन्हें नोबेल प्राइज से सम्मानित भी किया गया मेरे दोस्त। अब यहां से पुष्टि हो गई कि जरूर मलेरिया जो रोग होता है वह plasmodium के कारण ही होता है। ठीक है, चलिए क्लासिफिकेशन देखते हैं plasmodium का क्लासिफिकेशन। ठीक है, इसका वर्गीकरण। फाइलम आप जान ही रहे, प्रोटोजोआ चल रहे हैं, क्योंकि प्रोटोजोआ में अभी हमारा था पेपे, आज यह समाप्ति की ओर है। ठीक है, पेपे तो ये पैरामीशियम, यूग्लिना और plasmodium और एंटमीबा, तो ये plasmodium बचा था तो आज यह चल रहा है। तो देखिए फाइलम प्रोटोजोआ ही है, और सब फाइलम क्या है, स्पोरोजोआ है, और क्लास इसका क्या है, टीलोस्पोरिया है, ठीक है, Telosporia. Plasmodium is an endoparasite, भाई यह अंतः परजीवी है, ठीक है, शरीर के बाहर नहीं रहता, जू चीलर खटमल ये सब तो हमारे शरीर के ऊपर वो रहते हैं, लेकिन यह जो है इंडोपैरासाइट है, शरीर के कहाँ होता है, अंदर होता है। और ब्लड पैरासाइट, ये लो देखो अंदर तो है लेकिन कहाँ किसके पैरासाइट है, ब्लड सेल्स में है, ठीक है। इंट्रासेलुलर पैरासाइट, ये देखिए सेल के अंदर रहेगा, ठीक है, यानी ब्लड सेल्स के अंदर, जैसे आरबीसी हो गया, लीवर हो गया, उसके अंदर घुस के रहता है, इस कारण से इसको कहा गया ब्लड पैरासाइट और इंट्रासेलुलर पैरासाइट, ठीक है। नहीं तो आप जानते हैं कि इंडो पैरासाइट और इक्टो पैरासाइट दो प्रकार के होते हैं, लेकिन यहां देखिए कि इंडो के बावजूद ब्लड पैरासाइट, ब्लड के बावजूद इंट्रासेलुलर पैरासाइट है, यानी ब्लड सेल्स के अंदर, ठीक है। अब यहां पर जो क्वेश्चन अभी तक बना है, कैरियर ऑफ plasmodium, plasmodium का वाहक कौन है, मतलब plasmodium किसके कारण एक से दूसरे में फैलता है, तो इसका जो वाहक है वह है फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो, यानी मादा मच्छर। देखिए हम आपको बता दें, आप हमारी बात ध्यान रखिएगा कि जो फीमेल मच्छर होता है, जो मादा जो एनाफिलीज है, यही जो है मलेरिया रोग को फैलाता है, क्योंकि इसमें जो है चूसक होता है इसके दांत में, और नर वाला जो होता है नर, वो मनुष्य को नहीं काटता है, ठीक है, वो बाइट नहीं करता है, वो ब्लड नहीं सक करता है, वह फूलों के रस को चूसता है। जो मेल मॉस्किटो होता है, मेल एनाफिलीज फूलों के रस को चूसता है। अब फीमेल एनाफिलीज क्या करता है, वह देखेगा कि कहाँ सो रहा है हो कोई, चले हम धीरे से उसको जो है चूस लें उसका ब्लड, ठीक है, तो यह खून चूसने वाला है। अब ऐसे भी महिलाएं खून चूसती हैं, ठीक है, चलिए फिलहाल अन्यथा मत लीजिएगा इसको। अब देखिए plasmodium, plasmodium की चार स्पीसीज हैं जनरली, तो इसकी साठ स्पीसीज होती है plasmodium की, लेकिन मैन में जो इन्फेक्शन करती हैं मुख्य रूप से कितनी हैं, चार हैं। देखिए plasmodium की चार मुख्य स्पीसीज कौन सी हैं, PV Plasmodium vivax, Plasmodium falciparum, Plasmodium malariae, Plasmodium ovale, ठीक है, तो चार हैं। जैसे आप सुनते हैं कि इनको मलेरिया हो गया है, पीवी हो गया है, पीएफ हो गया है, ठीक है, ये दो ठो ज़्यादा प्रचलित है, पीएम पीओ तो ज़्यादा प्रचलित नहीं है, लेकिन सबसे डेंजरियस होता है plasmodium फैल्सीपेरम। plasmodium फैल्सीपेरम वैसे भी इसका नाम भी बड़ा अच्छा रहे, बड़ा अच्छा रहे, तो डेंजरस तो है ये है भाई, ठीक है। और सबसे ज़्यादा जो मलेरिया होता है वो किसके कारण, plasmodium vivax के कारण, ये जनरली सबसे ज़्यादा इसी कारण मलेरिया होता है, लेकिन खतरनाक है plasmodium फैल्सीपेरम, ठीक है। चलिए अगली बात यहाँ देखिए, सबसे खास बात जो पूछी जाती है कि कैसे जो डॉक्टर जांच करते हैं, जो चेक करते हैं कि इनको पीवीएफ है कि पीवी है, तो कैसे जांच करते हैं। ब्लड सेल्स में आरबीसी में कुछ सेल्स पाई जाती हैं, जैसे सुफनर डॉट सेल्स और मुरर डॉट सेल्स या जाइमेंस डॉट सेल्स, इन्हीं की उपस्थिति के आधार पर वो पता करके बताते हैं कि आपको पीवी है कि पीएफ है, अर्थात plasmodium vivax की उपस्थिति है कि plasmodium फैल्सीपेरम की उपस्थिति है कि plasmodium मलेरिया की उपस्थिति है, ठीक है, इन्हीं की उपस्थिति के आधार पर वो बताते हैं।
तो अगर सुफनर डॉट्स मिलती हैं, सुफनर डॉट्स, तब समझ जाते हैं कि क्या है, plasmodium vivax. याद रखिएगा मेरे दोस्त, ये सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया है अभी तक कि plasmodium vivax अगर मौजूद है तो वहां पर कौन से डॉट सेल्स होंगी, सुफनर डॉट सेल्स होंगी। अगर मुरर डॉट सेल्स हैं तो वहां पर क्या होंगे, plasmodium फैल्सीपेरम होगा। अगर जाइमेंस डॉट सेल होगी तो वहां पर होगा plasmodium मलेरी, ठीक है। अब देखिए जरा, plasmodium is digenetic, plasmodium द्विपोषधी होता है मेरे दोस्त, यानी डाइजेनेटिक मतलब ये जो है इसके दो होस्ट होते हैं, has two host, has two host, दो होस्ट होते हैं। पहला इसका पोषक जो है मनुष्य होता है यानी, और दूसरा पोषक क्या होता है, मॉस्किटो होता है। इसमें दो होस्ट होते हैं, मैन एंड मॉस्किटो, ठीक है। अब इसमें जो इसका लाइफ साइकिल चलती है, लाइफ साइकिल में इसके एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है और सेक्सुअल भी होता है। तो जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वह कहाँ होता है, मनुष्य में, ठीक है। मनुष्य में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। अब मॉस्किटो में कौन सा रिप्रोडक्शन होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। मॉस्किटो में वो भी फीमेल एनाफिलीज है, इसका जो है सेकेंडरी होस्ट जो है, ठीक है, फीमेल एनाफिलीज। अब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखिए, जो मनुष्य में इसका एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, मैं अभी इसका लाइफ साइकिल अपने दूसरे लेक्चर में विस्तार से समझाऊंगा मेरे दोस्त, ठीक है। तो इसका जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वह मनुष्य के कहाँ होता है, पहली बात तो लीवर में और आरबीसी में, ठीक है। लीवर और आरबीसी में जैसे ही मच्छर बाइट करता है, जैसे फीमेल एनाफिलीज आया और खून को चूसने के प्रयास में, तो जैसे ही वह हमें बाइट करता है वैसे ही अपनी स्पोरोजोइट जो स्टेज होती है वह डाल देता है ब्लड में। अब ब्लड में डालने के बाद ब्लड से सीधे वह ब्लड से कहाँ पहुँचता है, लीवर में। लीवर में अब उसकी स्टार्ट होती है क्रिया लीवर में। वो मैं पूरी लाइफ साइकिल इसका जो है दूसरे लेक्चर में मैंने भी बताया, पूरा समझाऊंगा विस्तार से। तो यहाँ आप एक तरीके से देखिए कि लीवर में जो चक्र चलता है उसे कहते हैं एक्सो इरिथ्रोसिटिक साइकिल। इरिथ्रोसिटिक साइकिल मतलब रुधिराणु चक्र, तो रुधिराणु के बाहर होता है, मतलब कहाँ, लीवर में होता है, ठीक है, लीवर में होता है, इसके लिए इसको कहते हैं एक्सो इरिथ्रोसिटिक साइकिल, या कहिए यहीं से शुरुआत ही होता है तो प्री एक्सो इरिथ्रोसिटिक साइकिल भी कहते हैं इसको, ठीक है। और इसका जो आरबीसी में जो चक्र चलता है वो होता है इरिथ्रोसिटिक साइकिल, ठीक है। तो यह ध्यान रखिएगा कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन मैन में होता है और मैन में भी इसका एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन लीवर और आरबीसी में होता है, ठीक है। और एक्सो इरिथ्रोसिटिक जो साइकिल होता है वह और प्री इरिथ्रोसिटिक साइकिल वो कहाँ शुरू होता है, लीवर में, और इरिथ्रोसिटिक साइकिल कहाँ होता है, आरबीसी में, ठीक है। अब मॉस्किटो में क्या होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी और स्पोरोजेनेसिस, जिसके द्वारा आप जानते हैं कि गैमीट बनता है, माइक्रो गैमेटोसाइट और मेगा गैमेटोसाइट, ठीक है। कि स्टेज ऑफ plasmodium, plasmodium की अवस्था कौन सी, इन्फेक्टिव टू मैन, यानी plasmodium की वह अवस्था जो मानव को संक्रमित करती है कौन सी होती है, तो वह होती है स्पोरोजोइट। स्पोरोजोइट स्टेज ही इसकी संक्रमित अवस्था होती है। Very very most important question, ठीक है। स्पोरोजोइट यह मानव में संक्रमित अवस्था है।
देखिए अगला पॉइंट क्या है, the stage of plasmodium. Plasmodium की अवस्था इंजेक्टेड बाय मॉस्किटो, जो किसके द्वारा इंजेक्ट किया जाता है मनुष्य में, मच्छर के द्वारा, इनटू ह्यूमन ब्लड, यानी plasmodium की वह अवस्था जो मनुष्य के रक्त में सबसे पहले इंजेक्ट की जाती है वह कौन सी होती है, तो वह होती है मेरे दोस्त, वह होती है स्पोरोजोइट, ठीक है। कौन सी? स्पोरोजोइट। अभी मैंने बात किया ना, तो स्पोरोजोइट ही यह इन्फेक्टिव स्टेज होती है, तो यही सबसे पहले यही तो संक्रमित की जाती है, यही इंजेक्ट की जाती है, ठीक है, स्पोरोजोइट। इसे आप ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे बनना है अभी तक। अगला पॉइंट है sporozoite directly goes to parenchyma cells of liver, यानी स्पोरोजोइट जो है डायरेक्ट पहुंचती है कहां तक, पैरेन्काइमा सेल, लीवर की पैरेन्काइमा सेल तक डायरेक्ट पहुंचती है, ठीक है। इसके लिए किसी अलग से जरूरत नहीं कि चल भैया कोई साधन कर लीजिए, घोड़ा वोड़ा कर लीजिए, ऐसा कुछ नहीं। डायरेक्ट जो है बाइट करती है तो डायरेक्ट पहले ये ब्लड से होते हुए सीधे सर्कुलेशन के द्वारा डायरेक्ट लीवर को पहुंच जाती है, लीवर पर पहुंच जाती हैं, ठीक है। चलिए अगला देखिए, young stage of plasmodium. Plasmodium की जो यंग वयस्क अवस्था होती है वह कौन सी होती है मेरे दोस्तों? इसकी plasmodium की जो वयस्क अवस्था होती है वह होती है trophozoite stage is the young stage of plasmodium. Plasmodium की वह वयस्क अवस्था होती है, ठीक है। अब थोड़ा इसकी स्ट्रक्चर की बात कर लीजिए। अभी स्ट्रक्चर भी मैं समझाऊंगा मेरे दोस्त, जब ये मैंने बताया कि ना मेरा दूसरा जब लेक्चर होगा तब भी कंप्लीट होगा। देखिए जरा इसके स्ट्रक्चर में कुछ इस प्रकार से एक बड़ा न्यूक्लियस भी होता है इसमें, ठीक है, इस तरीके से माइटोकॉन्ड्रिया भी होता है इसमें। तो ये स्ट्रक्चर ऑफ स्पोरोजोइट, स्पोरोजोइट की जो संरचना है कुछ इस प्रकार से, और इसकी जो लंबाई है कितनी, अच्छा से पंद्रह माइक्रॉन तक यह लंबा होता है, और यह स्पिंडल शेप्ड होता है। कैसा आकार है इसका मेरा दोस्त? ये जो है स्पिंडल शेप्ड है, और या अथवा कह सकते हैं सिकिल शेप्ड, ठीक है, सिकिल शेप्ड भी आप कह सकते हैं, ठीक है। Asexual cycle is passed in man by a process term schizogony. जो इसमें मनुष्य में मैंने बताया एसेक्सुअल Reproduction होता है, तो उसके लिए एक विशेष टर्म दिया गया। जो एसेक्सुअल Reproduction होता है मनुष्य में उसके लिए विशेष टर्म है साइजोगोनी। यह ही साइजोगोनी मैंने बताया कि कहाँ कहाँ इसका एसेक्सुअल Reproduction होता है। पहला तो आर लीवर में होता है, दूसरा किसमें होता है, आरबीसी में। तो जो साइजोगोनी की क्रिया है यह दो होती है, तो लीवर की साइजोगोनी, एक आरबीसी की साइजोगोनी। साइजोगोनी है क्या? कुल मिलाकर साइजोगोनी है क्या? मल्टीपल फिजन है, मतलब जिसके द्वारा आप जानते हैं कि एक से दो, दो से चार, चार से, यानी ये मल्टीप्लिकेशन एक प्रकार की है, प्रोसेस ऑफ मल्टीप्लिकेशन साइजोगोनी, ठीक है, जो लीवर में भी होती है और आरबीसी में भी होती है, ठीक है। देखिए अब यहाँ exo erythrocytic cycle, exo erythrocytic cycle मैंने बताया कब होता है, जब यह चक्र चलता है जो है लीवर में, तब उसे कहते हैं एक्सो इरिथ्रोसिटिक साइकिल। यह एब्सेंट किसमें होता है? Plasmodium फैल्सीपेरम। Plasmodium फैल्सीपेरम में एक्सो इरिथ्रोसिटिक साइकिल एब्सेंट होता है मेरे दोस्त, इसको ध्यान रखिएगा। अब देखिए इनक्यूबेशन पीरियड आ गया, अगला most important point, incubation period ये है क्या? एक समय की अवधि है किसके किसके बीच में, initial sporozoite to first appearance of यही जो रोग उत्पन्न होता है। इसका मतलब ये मैं आपको अपनी भाषा में समझा दूं मेरे दोस्त कि जब यह मादा एनाफिलीज बाइट करता है, जब काटता है उसके बाद स्पोरोजॉइट इंटर हो जाता है। तो जब स्पोरोजॉइट इंटर हो जाता है उसके बाद होता क्या है कि जब मलेरिया, मलेरिया हमें पहली बार जब यह थोड़ा सा ऐसा लगने लगता है कि हाँ अब होने वाला है, तो यहाँ तक अपीयरेंस, मलेरिया डिजीज़ का अपीयरेंस तक, यानी काटने से मलेरिया डोज रोग के अपीयरेंस तक की जो अवधि होती है इसे कहते हैं इंक्यूबेशन पीरियड। और अगर plasmodium vivax हो रहा है तो इसकी अपीयरेंस होती है कितने दिन का, चौदह दिन को होता है। अगर मलेरिया हो रहा, plasmodium मलेरी है, तब यह कितने दिन में अपीयरेंस होता है, तीस दिन में इसका इंक्यूबेशन पीरियड है। और plasmodium ओवेल होता है तो चौदह दिन का है। अगर plasmodium फैल्सीपेरम है तो बारह दिन का है इनका इंक्यूबेशन पीरियड, ठीक है। ड्यूरेशन ऑफ इरिथ्रोसिटिक साइकिल, अब इरिथ्रोसिटिक कहाँ साइकिल कहाँ होता है, आरबीसी में होता है ना, आरबीसी में होता है। मैंने बताया एक होता है एक्सो इरिथ्रोसिटिक साइकिल और एक इरिथ्रोसिटिक, तो एक्सो जो होता है वो लीवर में होता है, अब ये कहाँ होता है, आरबीसी में होता है। तो इसकी जो ड्यूरेशन होती है, अवधि होती है एक्सो इरिथ्रोसिटिक साइकिल का, तो फोर्टी एट आवर्स किस में होती हैं, इन तीनों में फोर्टी एट आवर्स की होती हैं, plasmodium vivax, plasmodium ओवेल और plasmodium फैल्सीपेरम। इन, इनकी जो इरिथ्रोसिटिक साइकिल की जो अवधि होती है वह कि, कितनी होती है, फोर्टी एट आवर्स होती है। जबकि केवल एक भिन्न यहाँ पर है, उसकी सेवेंटी टू आवर्स होता है। किसका, plasmodium मलेरी का। plasmodium मलेरी की जो ड्यूरेशन है इरिथ्रोसिटिक साइकिल की वह है सेवेंटी टू आवर्स, ठीक है। अब देखिए अगला पॉइंट है यहाँ पर कि gametocytes of malarial parasite, malaria parasite का जो गैमेटोसाइट होता है जिससे गैमेट बनते हैं, are developed from merozoites in RBC of man. मतलब गैमेटोसाइट सबसे पहले बनना कहाँ प्रारंभ हुआ, कहाँ यह डेवलप हुआ सबसे पहले, तो हम आपको बता दें कि मीरोजोइट जो स्टेज होती है, मीरोजोइट जो सेल्स होती है कहाँ, इन आरबीसी ऑफ मैन, यानी मनुष्य के आरबीसी में ही गैमेटोसाइट्स डेवलप हो जाती है। लेकिन यहाँ पर रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता नहीं है, वो होता है मॉस्किटो के कहाँ पर, स्टमक के अंदर होता है, यानी स्टमक वाल पर होता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। गैमीट तो यहाँ से बनकर कंप्लीट हो जाते हैं आरबीसी से। अब जैसे ही मॉस्किटो फिर से सक करता है, चूसता है ब्लड, तो उस ब्लड के साथ उसकी मादा एनाफिलीज के अंदर पहुंच जाता है, ठीक है, स्टमक में पहुंच जाता है। अब वहां पर ये मेल और फीमेल गैमीट मैक्रो और माइक्रो जो गैमीट्स होते हैं वो अपने रूप में आ जाते हैं और वहीं से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की क्रिया होती है, ठीक है। अगला पॉइंट क्या है कि sexual phase in life cycle of plasmodium. Plasmodium में जो सेक्सुअल फेज होती है occurs in the gut of mosquito. कहाँ होता है, मॉस्किटो के गट में, ठीक है। जो मैंने बताया कि ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मनुष्य में होता है, वो भी लीवर और आरबीसी में मिला के। अगर लीवर में हो रहा है तो उसे कहेंगे एक्सो इरिथ्रोसिटिक साइकिल, अगर आरबीसी में हो रहा है तो उसे कहेंगे इरिथ्रोसिटिक साइकिल। और वहीं से जो है आरबीसी से ही इसका जो है बन जाता है, क्या बन जाता है, इसका जो है डेवलपमेंट हो जाता है गैमेटोसाइट का। और फिर उसके बाद जब मॉस्किटो के गट में इंटर करता है तब वहाँ सेक्सुअल की प्रोसेस इसकी शुरू हो जाती है, ठीक है। देखिए गैमेटोसाइट, अभी मैं बात ही कर रहा था कि गैमेटोसाइट का डेवलपमेंट कहाँ होता है, कि आरबीसी में होता है इरिथ्रोसिटिक साइकिल के दौरान। उसके बाद जब यह इंटर कर जाता है मॉस्किटो के यानी आमाशय में, गट में प्रवेश कर जाता है, तब वहाँ पर ये जो गैमेटोसाइट्स होती हैं ये दो तरह से हो जाती है, एक मेगा गैमेटोसाइट और दूसरी जो है माइक्रो गैमेटोसाइट। एक मेगा गैमेटोसाइट्स हो जाती है और ये दूसरी कौन सी, माइक्रो गैमेटोसाइट। अब माइक्रो आप समझिए माइक्रो स्पोर्स है, क्योंकि आप समझ रहे हैं कि यह क्या है, मेल, मेल गैमीट है, और मेगा गैमेटोसाइट्स क्या है, ये फीमेल गैमीट है, ठीक है। अब ये जो होती है, जो फीमेल गैमीट होती है यानी मेगा गैमीट्स होती है, इसकी संख्या एक होती है, एक बनती है, ठीक है। और जो माइक्रो गैमीट्स होती है इनकी संख्या कितनी बनती है, छः से आठ तक बनती है। और ये मोटाइल होते हैं, ये मोटाइल होते हैं, और मेगा गैमेटी, गैमेटोसाइट से नॉन मोटाइल होता है, ठीक है। अब यहाँ पर इसी कारण से इसमें जो प्रोसेस होती है एनआइसोगैमस प्रकार का होता है। इसमें एनआइसोगैमस का मतलब जब मेल जो है मोटाइल होता है, चलता है, और फीमेल क्या नॉन मोटाइल होता है, और दोनों की जो स्ट्रक्चर है वो समान नहीं होता है, आइसोगैमस नहीं होते हैं ये समान, क्योंकि यह जो मेगा गैमेटोसाइट्स है थोड़ा सा बड़ा, इसकी बड़ी साइज होती है, और जो ये माइक्रोगैमेट्स हैं इनकी साइज क्या हो जाती है, छोटी हो जाती है थोड़ी सी, तो इन दोनों की संरचना समान नहीं है, इस कारण से इसको हम क्या कहते हैं एनआइसोगैमस, मतलब ये छोटा और सक्रिय है, मोटाइल है, या बड़ा ये जो है एकदम नॉन मोटाइल है, ठीक है। तो इसमें फ्यूजन होता है, फ्यूजन के बाद अब यहाँ पर किसका निर्माण होता है, उकाइनिट का निर्माण होता है। इसे ध्यान रखिएगा मेरे दोस्त, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मेगा गैमेटो जो साइट्स होता है वो फीमेल होता है, फीमेल गैमीट होता है जिसकी संख्या एक होती है, माइक्रो गैमेटोसाइट्स ये जो होते हैं थोड़ा सा ये मोटाइल होते हैं क्योंकि फ्लैजिलेट टाइप के इसमें होते हैं स्ट्रक्चर्स, ठीक है। तो ये एनआइसोगैमस प्रकार के होता है इसमें क्रिया। अब गैमेटोसाइट्स देखिए, gametocyte reach the stomach of female Anopheles mosquito by sucking human blood. अभी मैंने यही बात किया था ना कि ये जो गैमेटोसाइट कैसे इंटर करता है कि मच्छर के कहाँ पर, मच्छर यानी फीमेल एनाफिलीज के स्टोमक में कैसे पहुंचता है गैमेटोसाइट, जब वह क्या करता है, सक करता है, ह्यूमन ब्लड को क्या करता है, चूसता है। जब वह काटता है तभी ब्लड को जैसे चूस रहा है तो जो इन्फेक्टेड मैन है, संक्रमित जो आदमी है, उसको जब बाइट किया तो उसके ब्लड जो है इसके जो है कहाँ पहुंच जाता है, वह पहुंच जाता है फीमेल एनाफिलीज के स्टोमक में, ठीक है। ये गैमेटोसाइट्स जो यही गैमेटोसाइट्स मेल और फीमेल की तरह बिहेव करती हैं। अब देखिए इरिथ्रोसिटिक साइकिल, इरिथ्रोसिटिक साइकिल मैंने बताया कहाँ होता है, आरबीसी में होता है। तो इसमें चार अवस्थाएं होती है मेरे दोस्त, चार अवस्थाएं होती हैं, चार फेज होती हैं। कौन कौन सी, एक तो होती है सिग्नेट रिंग स्टेज, और दूसरी होती है अमीबॉइड स्टेज अथवा इसे कहते हैं ग्रोथ पीरियड, ठीक है। और तीसरी होती है साइजोगोनी, और चौथा होता है डेवलपमेंट ऑफ गैमेटोसाइट, यही अंतिम अवस्था है डेवलपमेंट ऑफ गैमेटोसाइट, ठीक है। तो सिग्नेट रिंग स्टेज और अमीबॉइड स्टेज और साइजोगोनी, ठीक है, ये सभी टर्मिनोलॉजी अभी देख लिए थोड़ा सा। ये जो डेवलपमेंट ऑफ गैमेटोसाइट्स है, हाँ मैं बात कर रहा था कि डेवलपमेंट ऑफ गैमेटोसाइट, गैमेटोसाइट मैंने बताया ना कि एक होता है माइक्रोगैमेट, एक होता है मैक्रोगैमेट, ठीक है।
अब देखिए इसकी टर्मिनोलॉजी और भी क्या है, टर्मिनोलॉजी जो इसके जीवन चक्र से संबंधित है। अभी तो मैंने चार स्टेज बताया आरबीसी में, इरिथ्रोसाइटिक साइकिल में, ठीक है। और उसके अलावा भी ये देखिए जरा, क्रिप्टोजॉइट्स और क्रिप्टोमीरोजॉइट्स और मैक्रो मेटा क्रिप्टोमीरोजॉइट्स, ये हैं क्या मेरे दोस्त? मैं बिल्कुल अपने अगले लेक्चर में इसकी लाइफ साइकिल लेकर आ रहा हूँ। लाइफ साइकिल इसकी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आपको ये मैं इरिथ्रोसाइटिक साइकिल का और ये टर्मिनोलॉजी क्रिप्टोजॉइट्स और क्रिप्टोमीरोजॉइट्स और साइजोगोनी, मैक्रो मेटा क्रिप्टोजॉइट्स क्या है मैं बात करता हूँ, ठीक है। चलिए आज के हमारे इस लेक्चर में बस यहीं तक। Okay, thank you.